RATIONALISED HOMOEOPATHY की तरफ से मैं डॉक्टर Shyamalkishore आज एक enlarged prostate और paralysis of bladder का केस जो कि अब सॉल्व हो चुका है, मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। ये केस है अड़सठ वर्षीय पुरुष रोगी का। पुरुष रोगी ने आते ही कहा, डॉक्टर साहब मुझे दो प्रॉब्लम हो गई है। एक तो यूरिनरी bladder की होल्डिंग कैपेसिटी ख़त्म हो गई है और पेशाब लगता है तो रोक नहीं पाता हूँ, कई बार ये अपने आप होने लगता है। दूसरा यह है कि मेरा प्रोस्टेट बढ़ गया है, जिसके लिए मैं पहले एलोपैथिक दवा लेता था, तो बाद में डॉक्टर साहब ने कहा कि ऑपरेशन करवाना पड़ेगा, दवा से ठीक नहीं होगा। फिर मैंने होम्योपैथिक दवा शुरू कर दिया। अभी पिछले तीन साल से होम्योपैथिक डॉक्टर साहब की दवा ले रहा हूँ, लेकिन जैसा सुधार होना चाहिए वैसा सुधार नहीं है। मैंने पूछा, तकलीफ़ क्या-क्या होती है? रोगी ने कहा, एक बार में पूरी तरह से पेशाब नहीं होती है और जब पेशाब लगती है तो बहुत तेज़ लगती है और कई बार मैं पेशाब को रोक नहीं पाता हूँ और अपने आप होने लगता है, कपड़े ख़राब हो जाते हैं, रात को बार-बार पेशाब जाना पड़ता है और कई बार तो अपने आप पेशाब हो जाता है, मुझे मालूम ही नहीं चलता और कपड़े ख़राब हो जाते हैं। हमेशा डर लगे रहता है कि कहीं बिस्तर पर पेशाब ना हो जाए, क्योंकि उठने में थोड़ी भी देर होती है तो पेशाब अपने आप हो जाती है, मुझे पता भी नहीं चलता और पेशाब निकल जाती है। मेरी चिंता का विषय यह है डॉक्टर साहब कि इसी उम्र में मैं अपने पेशाब को रोक नहीं पा रहा हूँ और कई बार तो ये अपने आप हो जा रहा है, ये और ज़्यादा चिंता का विषय है। इसी उम्र में ऐसा हो गया तो आगे क्या होगा? मैंने पूछा, क्या होगा, आपको क्या चिंता है? तब रोगी ने कहा, डॉक्टर साहब इसी उम्र में यह तकलीफ़ हो गई है तो अभी तो पूरा जीवन बाकी है, बुढ़ापे में तो और ज़्यादा तकलीफ़ हैरान कर सकती है। मैंने पूछा कैसे? रोगी ने कहा, बुढ़ापे में तरह-तरह की तकलीफ़ें होती है, आदमी चल फिर नहीं पाता है और कई बीमारियां अस्थायी रूप से घर कर जाती है। उस वक्त अगर ये अपने आप पेशाब होने लगेगा और मैं पेशाब को और कंट्रोल नहीं कर पाऊँगा तो और ज़्यादा दिक्कत होगी और परेशानी होगी और बार-बार जाना पड़ेगा तो मैं तो हैरान हो जाऊँगा। मैंने पूछा कैसे? रोगी, अभी तो मेरी मुख्य चिंता का विषय डॉक्टर साहब यही है कि जब पेशाब लगता है तो मैं अपने आप को रोक नहीं पाता हूँ।
पेशाब पर कंट्रोल नहीं हो पाता है, बाथरूम जाते जाते कपड़े ख़राब हो जाते हैं, रात को बार बार जाना पड़ता है, जबकि मैं पूरा ध्यान रखता हूँ। रात को सोने के पहले पानी नहीं पीता हूँ, यहाँ तक कि मैं शाम से ही पानी पीना बंद कर देता हूँ और शुरू से ही मैं अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखते आया हूँ। यहाँ तक कि मैं चाय भी नहीं पीता हूँ और बाहर का चीज़ भी नहीं खाता हूँ। मैंने पूछा, जब आपको अभी कोई तकलीफ़ नहीं है तो आप शुरू से इतना ध्यान क्यों रखते हैं? रोगी ने कहा, मैंने बहुत से लोगों को हैरान होते देखा हूँ डॉक्टर साहब। अब मेरे पिताजी को ही देखिए, उनको प्रोस्टेट की तकलीफ़ थी, बेचारे बुढ़ापे में बहुत हैरान हो गए थे। मैं तो शुरू से ही स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखते आया हूँ, ऐसी कोई चीज़ नहीं खाता हूँ जिससे बाद में तकलीफ़ हो। मुझे अभी तक शुगर की बीमारी नहीं हुई है और बहुत से लोगों को तो मैंने देखा है इसी उम्र में शुगर की बीमारी पाल लेते हैं। मैं शुरू से ही चीनी नहीं खाता हूँ और कोई मीठी वस्तु खानी भी होती हो तो मैं गुड़ लेता हूँ और अभी इस उम्र में मेरा स्वास्थ्य बिल्कुल अच्छा है। आप देख लीजिए, रोगी ने कहा, आप देख लीजिए मैं कितना स्वस्थ लग रहा हूँ, लेकिन इस उम्र में लोग तरह तरह की बीमारियाँ से ग्रसित हो जाते हैं, लेकिन मैं पूरी तरह से फिट हूँ। हर रोज़ आठ घंटा काम भी कर लेता हूँ। लड़के तो मना करते हैं कि पिताजी आपकी उम्र हो गई, आप घर पर ही बैठिए, लेकिन मुझसे घर पर बैठा नहीं जाता क्योंकि मेरे में फुल स्टेमिना है, पावर है। मैं घर में बैठ के क्या करूँगा। सुबह में दौड़ भी लेता हूँ और आप जितना कहें उतना मैं काम कर सकता हूँ। आप कहेंगे मैं उतना स्टेमिना भी है मेरे पास, कुछ भी कर सकता हूँ। मेरे लड़के को मेरे जितना स्टेमिना नहीं है, जितना मुझ में स्टेमिना है उतना उसमें भी नहीं है, भले वो यंग है तो क्या। और ज़रूरत पड़ेगी तो मैं 18 से 20 घंटा लगातार काम कर सकता हूँ, जबकि आजकल के नए लड़के इतना नहीं कर पाएंगे। अभी सिर्फ मुझे पेशाब की तकलीफ़ हो गई है, लेकिन मैं दूसरे रोगियों की तरह नहीं हूँ, उन लोगों के जैसा नहीं हूँ कि बहुत परेशान हो गए। उन लोगों से मैं बहुत बेहतर हूँ। बहुत से लोगों को प्रोस्टेट की तकलीफ़ होती है, लेकिन उससे मैं बेहतर हूँ, क्योंकि मैं बहुत सारे प्रोस्टेट रोगियों को देखा हूँ, वे लोग परेशान हो जाते हैं, उनकी परेशानी ज़्यादा रहती है। मैंने पूछा और? रोगी, और तो आप पूछ लीजिए, जो दूसरे होम्योपैथिक डॉक्टर साहब हैं वे तो बहुत पूछे थे, उन्होंने तो दो दो घंटा पूछा, लेकिन आप तो कुछ ज़्यादा कुछ पूछ ही नहीं रहे हैं, आप कुछ पूछिए। मैंने पूछा, नींद कैसी है और सपने क्या आते हैं? रोगी ने कहा, बार बार पेशाब चल, जाने के चलते नींद नहीं आ पाती है और सपने तो बहुत देखता हूँ। मैंने पूछा, किस तरह के सपने आते हैं? रोगी ने कहा, दिन में जो काम करता हूँ, घूमता फिरता हूँ, उसी के सपने आते हैं। मैंने पूछा, जब डॉक्टर ने कहा कि प्रोस्टेट का ऑपरेशन करवाना पड़ेगा, फिर आपने ऑपरेशन क्यों नहीं करवाया, होम्योपैथ डॉक्टर के पास क्यों चले गए? रोगी ने कहा, मेरे पिताजी ने भी प्रोस्टेट का ऑपरेशन करवाया था, फिर उनको तकलीफ भी हुई थी और बहुत से लोग कहते हैं कि ऑपरेशन, प्रोस्टेट का ऑपरेशन करवाने के बाद तकलीफ तो होती ही है, थोड़ी रह ही जाती है, और डॉक्टर साहब ने कहा था कि यह तकलीफ दोबारा हो सकती है या जो पेशाब अपने आप हो जाती है शायद वो ठीक भी नहीं हो, इसकी कोई गारंटी नहीं है। मैंने बहुत दिनों तक होम्योपैथिक दवा लेता रहा, लेकिन उससे मुझे कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ। हाँ, थोड़ा फ़ायदा तो है, लेकिन ज़्यादा नहीं। मैंने पूछा, फ़ायदा है फिर डॉक्टर क्यों बदल रहे हैं? रोगी ने कहा, जितना होना चाहिए उतना फ़ायदा नहीं है, इसलिए मैं सोचता हूँ कि दूसरे डॉक्टर साहब के पास देखना चाहिए, क्योंकि यह तकलीफ़ नहीं मिटेगी तो आगे तकलीफ़ होगी। मैंने पूछा, किस तरह की तकलीफ़? रोगी ने कहा, बार बार जाना पड़ता है, नींद खराब होती है, कपड़े खराब होते हैं, बार बार धोना पड़ता है, बीमारी तो आगे परेशान करेगी ही ना डॉक्टर साहब, इसलिए तकलीफ़ बढ़ने से पहले ही इसे ठीक कर लेना है, बुढ़ापा आने के पहले ही इस बीमारी को पूरी तरह से ठीक कर लेना है। और इन्हीं अभिव्यक्तियों के आधार पर मैंने रोगी को 200 पोटेंसी में दवा दिया, उससे राहत भी होने लगी। बाद में मैंने वन एम पोटेंसी में दवा दिया, जिससे रोगी पूरी तरह से ठीक हो गया। तो ये enlarged prostate की जो तकलीफ़ थी रोगी की अब बिल्कुल ठीक हो गई है। उनकी बार बार होने वाली पेशाब जो होल्ड नहीं कर पाते थे वो भी ठीक हुआ। ये केस, पूरा केस लिखा हुआ केस मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी भेज दे रहा हूँ, ताकि आपको पढ़ने में आसानी होगी और इसको आप rubrics को नोट करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखते हैं कि यहाँ पर रोगी ने क्या कहा और मैंने उसके लिए rubrics, रिपर्टरी के rubrics क्या लिए। रोगी ने कहा, मेरा प्रोस्टेट बढ़ गया है। तो रोगी की यहाँ फीलिंग क्या थी कि चीज़ें बढ़ गई है, जो नॉर्मल थी अब बढ़ गई है। वहाँ पर हमारे पास एक रूब्रिक है, डिल्यूजन body parts enlarge, मतलब body का जो पार्ट्स है वो इनलार्ज हो गया है। मतलब कि रोगी की ऐसी फीलिंग है। डिल्यूजन क्या है? रोगी का एहसास है, रोगी का अनुभव है, जो रोगी फील करता है।
फिर अगली तकलीफ़ क्या थी? उसे अपने आप पेशाब हो जाता था और उसे इस बात की चिंता है कि ये जो अपने आप पेशाब हो जा रहा है आगे क्या होगा। यहाँ पर एक rubric है anxiety paralysis with. Paralysis क्या है? जब चीज़ें हमारे स्वैच्छिक कंट्रोल में नहीं होती है, हम चाह करके भी उस चीज़ों पर कंट्रोल नहीं कर पाते या कोई चीज़ें पर अपना कंट्रोल खो जाते हैं, चाह करके भी कुछ नहीं कर पाते हैं। रोगी को चिंता इसी बात की है कि अभी से ही पेशाब होने लगा है तो आगे क्या होगा, anxiety paralysis with. और paralysis क्या चीज़ का है? Bladder का। अपने आप पेशाब हो जा रहा है। रोगी को चिंता इसी बात की है कि जब अपने आप पेशाब हो रहा है तो आगे क्या होगा, anxiety with paralysis of bladder. Bladder की paralysis को लेकर के रोगी को चिंता हो रही है। रोगी का मुख्य चिंता का विषय भविष्य को लेकर के है। अभी तो तकलीफ़ कम है, अभी तो मैनेज कर पा रहा है, लेकिन जब बुढ़ापा होगी, चल फिर नहीं पाएगा तो और क्या होगा, anxiety future about. और रोगी के चेहरे पर मैंने उदासी देखा कि रोगी बहुत उदास था। यहाँ पर एक rubric है anxiety future about sadness with. और यहाँ जो सभी rubrics के रिपीटेशन के बाद जो कॉमन दवा है वो है सिकुटा। आगे <clears throat> रोगी ने कहा कि मैं शुरू से ही बहुत सतर्क रहा हूँ। सतर्क मतलब cautious, जो अभी तकलीफ नहीं है, अभी बीमारी नहीं है, नहीं थी पहले तो पर भी मैं शुगर नहीं लेता था, वॉक करता था, यह है cautious. रोगी ने कहा कि मैं दूसरे रोगियों की तरह नहीं हूँ, जो रोगी परेशान हो जाते हैं, हैरान हो जाते हैं, उनसे तो मैं बेहतर हूँ। Delusion better than others that he is. रोगी मानता है, अनुभव करता है कि वह दूसरे की अपेक्षा बेटर है, बेटर है, बेहतर है। मतलब रोगों, दूसरे रोगियों की तरह जो खराब स्थिति हो जाती है वैसा मेरा नहीं है। और रोगी बहुत घमंड में बोलता था, मेरी स्टेमिना देखिए, मेरी पावर देखिए, आजकल के लड़के क्या कर पाएंगे, मैं 18 से 20 घंटा काम कर सकता हूँ, मैं पूरी तरह से फिट कर हूँ। ये है उसका ईगो, जो अपने self-esteem में over estimation of himself, अपने आप को बहुत ज़्यादा आंक रहा था। रोगी ने कहा कि मुझे चिंता इस बात की है कि आगे कहीं मैं हैरान ना हो जाऊं। यह है fear, fear of persecution. ये बीमारी मुझे बार बार तंग करेगी, हैरान करेगी, बार बार उठना पड़ेगा, बार बार कपड़े धोने पड़ेंगे। इस बात को लेकर के रोगी को डर है। जो अभी से ही ये मैं अपने आप पेशाब हो जाता है तो भविष्य में तो ये बीमारी और ज़्यादा परेशान करेगी, fear of persecution.
रोगी ने बताया कि मुझे डर इस बात का है कि जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा तो बहुत सारी बीमारियां आ सकती है। Fear of disease, long spell of illness before dying in old men, old man. मतलब बुढ़ापे में तरह तरह की बीमारियां आएगी, तकलीफ़ होगी, हैरान हो जाऊंगा और लंबे समय तक रहेगा। मेरे पिताजी को भी बहुत लंबे समय तक हैरान हुए, ठीक भी नहीं हुआ, उन्होंने ऑपरेशन भी करवाया। तो रोगी को उस तरह की बीमारी का डर लग रहा है जिससे कि वो महसूस करता है कि वो आगे हैरान हो जाएगा, परेशान हो जाएगा। रोगी ने कहा कि मैं सपने में जो काम दिन में करता हूँ वही चीज़ रात को भी करता हूँ। Dreams of business, dreams occupation of the day, यानी रोगी सपने में भी दिन के प्रोफेशन को देखता है और जो दिन में करता है वही देखता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि सिकुटा भैरोसा, सिकुटा भैरोसा एक ऐसी दवा है जो प्रोस्टेट इनलार्जमेंट के केस में बहुत अच्छा काम करती है। अब यहाँ हम डीडी करते हैं, जैसे muscles refuse to obey the will, यानी इसमें भी नए रिपर्टरी में बहुत सारे मैं ऐसे रिपर्टरी का यूज करता हूँ जो कि सिंथेसिस में या रिपर कम, कंप्लीट रिपर्टरी में बहुत सारे रिपर्टरियों के संयोजन से मैं केस को देखता हूँ। हमारे पास एक पुरानी सॉफ्टवेयर है जिसमें सभी रिपर्टरियाँ एक साथ में है। तो will muscles, will loss of muscles refuses to obey the will, और जिसमें self-control loss of, उसमें भी सिकुटा भैरोसा है। रोगी चाहता है लेकिन कंट्रोल नहीं कर पाता है। यहाँ एक पार्टिकुलर में एक rubric है, bladder involuntary urination in old people with enlargement of prostate in men, यहाँ भी सिकुटा है। अगर आप Mind के rubrics के आधार पर दवा का सिलेक्शन करते हैं तो भी, या बिना Mind rubrics का इस्तेमाल किए अगर हम पार्टिकुलर पर भी देते हैं तो भी हम सही दवा तक पहुंच सकते हैं। यहाँ हमने Mind की अभिव्यक्तियों, रो-, रोगी की अभिव्यक्तियों को मैंने rubrics में कन्वर्ट किया। ये डॉक्टर एम एल सहगल साहब की विशेषता रही है जो उन्होंने रोगी की अभिव्यक्तियों को rubrics में कन्वर्ट कर दवा सिलेक्शन की नई तकनीक बताया है, जिसमें हम रोगी के सिर्फ मानसिक अभिव्यक्तियों को, मानसिक अवस्थाओं को RUBRICS में बदलकर रिपटाइजेशन करने के बाद जो दवा देते हैं वो रोगी में बहुत जल्दी फ़ायदा करती है और रोगी पूर्ण रूप से जल्दी ठीक होता है। इस केस में भी ऐसा ही हुआ। अगर हम उसको प्रोस्टेट के आधार पर, जैसे कि bladder involuntary urination in old people with enlarged prostate में भी सिकुटा है, लेकिन इसके आने के पहले हमने सिकुटा समझ में आ गया था, क्योंकि उसकी Mind की अभिव्यक्तियों में रोगी को चिंता थी कि अभी से स्थिति ये है तो आगे क्या होगा। इस तरह से हम देखते हैं कि मानसिक अभिव्यक्तियों को RUBRICS में कन्वर्ट करके दवा का चुनाव बहुत आसान हो गया है। इस तरह से हम आगे भी वीडियो केसेस के थ्रू सोल्ड केसेस आपको प्रस्तुत करते रहूँगा। धन्यवाद। Thank you.